नमस्कार, मैं हूँ रजत राणा, आप देख रहे हैं Viral Haryana. दोस्तों, एक बड़ी खबर आ रही है। सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार के उस फैसले पर रोक लगा दी है जिसमें कहा गया था कि दुकानदार जो हैं वो अपनी पहचान का बोर्ड बाहर लगाएँगे, अपने नाम और नंबर का बोर्ड बाहर लगाएँगे। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगा दी है। अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी। आपको बताना चाहूँगा, सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार के फैसले पर रोक लगाते हुए कहा, भोजन शाकाहारी है या मांसाहारी, दुकानदार यह बता सकते हैं, अपनी पहचान का बोर्ड लगाना अनिवार्य नहीं है। फिलहाल इस पर रोक लगा दी है। आपको बताना चाहूँगा, सुप्रीम कोर्ट ने कांवड़ यात्रा रूट पर दुकानदारों को अपनी पहचान बताने को लेकर कई राज्यों कई राज्यों की सरकारों के आदेश पर अंतरिम रोक लगा दी है। कोर्ट ने जो है सोमवार को 22 जुलाई को कहा, दुकानदारों को पहचान बताने की ज़रूरत नहीं है, होटल चलाने वाले यह बता सकते हैं कि किस तरह का खाना जो है वो परोस रहे हैं, यह बता सकते हैं कि किस तरह का खाना वो शाकाहारी है मांसाहारी है, ये बताना ज़रूरी है, लेकिन अपना नाम लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। अदालत ने कहा कि पुलिस ने इस मामले में अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल किया है, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड सरकार को नोटिस जारी कर शुक्रवार तक जवाब देने के लिए कहा गया है। तीनों राज्यों में कांवड़ यात्रा के रूट पर दुकान मालिकों को अपना नाम लिखने के आदेश दिए गए थे, जिसके खिलाफ association for protection of civil rights नाम के एनजीओ ने 20 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की। याचिकाकर्ता के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा, अल्पसंख्यकों की पहचान के जरिए उनका आर्थिक नुकसान जो है वो उनका आर्थिक बहिष्कार किया जा रहा है, यह चिंताजनक है। सुप्रीम कोर्ट ने मामले पर 26 जुलाई को अगली सुनवाई जो है वो होगी। आपको बताना चाहूँगा कि एक बड़ा जो आदेश जारी किया गया था, जो आदेश था नाम लिखने का, उस वो दो हिस्सों में जारी किया गया था। पहला, पुलिस जो है मुजफ्फरनगर जिले के एसएसपी अभिषेक सिंह ने 17 जुलाई को जो है कहा था कि करीब जिले के करीब 240 किलोमीटर के कांवड़ मार्ग पड़ता है। सभी होटल, ढाबा, दुकान व ठेले जहां से कांवड़िए अपना खाने पीने का सामान खरीदते हैं, वहां पर दुकानदारों को अपनी पहचान बताना बड़ा ज़रूरी है। अपना नाम व मोबाइल नंबर साफ-साफ शब्दों में लिखना बड़ा ज़रूरी है। तो उन्होंने जो है ये आदेश जारी किया था। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी था ताकि कांवड़ियों में कोई कंफ्यूजन ना रहे और कानून व्यवस्था में बाधा ना आए, सामाजिक सौहार्द बनाए रखने के लिए ये कदम उठाया गया था। और इसके बाद जैसे ही ये आदेश वायरल होता है सोशल मीडिया पर, उसके बाद उत्तर प्रदेश सरकार जो है उसे पूरे राज्य में 19 जुलाई को इसे पूरे राज्य में लागू कर देती है। सरकार के मुताबिक कावड़ियों की सुचिता बनाए रखने के लिए ये फैसला लिया गया। हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट बेचने वालों पर भी कार्रवाई होगी। यूपी के बाद बात करूं मध्य प्रदेश की, उत्तराखंड की, सभी ने यह आदेश लागू कर दिया। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अंतरिम रोक जो है लगा दी है। दोस्तों, आपका क्या कुछ कहना है, जो ये रोक लगाई गई है ये रोक सही है या फिर गलत है? क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट का ये जो फैसला है सभी उसका सम्मान जरूर करते हैं। वहीं यूपी सरकार ने जो ये आदेश जारी किया था उसके बारे में आप क्या कहेंगे, वो सही था गलत था? और अब जिस प्रकार से इस पर रोक लगा दी है 26 जुलाई को अब दोबारा इस मामले में सुनवाई होगी। आपको बताना चाहूँगा यूपी के बाद 20 जुलाई को उत्तराखंड और मध्य प्रदेश के उज्जैन में भी कांवड़ यात्रा रूट पर आने वाली दुकानों में दुकानदारों का नाम और मोबाइल नंबर लिखना जरूरी कर दिया था। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने इस फैसले का समर्थन करते हुए कहा कि कुछ लोग अपनी पहचान छिपाकर दुकान खोलते हैं। उज्जैन में नगर निगम यह आदेश एक साल पहले ही दे चुका था, हालांकि इस पर अमल नहीं हो रहा था। उज्जैन के मेयर मुकेश टटवाल ने कहा था इस बार सावन के महीने में आदेश पर सख्ती से अमल करवाएंगे। ये आदेश जारी भी हुआ, बड़ा बवाल हुआ सोशल मीडिया पर, काफ़ी जो वायरल हो रही थी ये वीडियो। और उसके बाद एक एनजीओ सुप्रीम कोर्ट जाता है, वहाँ पर कहा जाता है कि अल्पसंख्यकों का जो है इस प्रकार जो ये सारी चीज़ें हो रही हैं उनको आर्थिक रूप से उनका बहिष्कार हो रहा है, तो पहचान बताने के बाद उन्हें नुकसान हो रहा है। तो ऐसी चीज़ें सामने आ रही थी। दोस्तों, आपका क्या कुछ कहना है इस फैसले के बारे में, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है इसके बारे में आपका क्या कुछ कहना है? सरकार ने जो फैसला लागू किया था उस पर आपका क्या कुछ कहना है? आप कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।